Hey guys welcome to success Dilip मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बेहद ही अमेजिंग अपॉर्चुनिटी निकाली गई है आप सभी कैंडिडेट के लिए। परमाणु ऊर्जा विभाग की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की वैकेंसी निकाली गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप मेल हो या फिर फीमेल हो। अदरवाइज सबसे बड़ी बात यह है यहाँ की ओनली फ्रेशर्स, यानी कि आप फ्रेशर्स हैं तो सिर्फ फ्रेशर्स के लिए वैकेंसीज रिलीज की गई है। वैकेंसी निकाली गई है परमाणु ऊर्जा विभाग की एक इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ प्लाज्मा रिसर्च, यानी कि प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान। ये बहुत ही बड़ी इंस्टीट्यूट है। प्लाज्मा इंस्टीट्यूट की अगर मैं बात करूं तो इंडिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्री है परमाणु ऊर्जा विभाग में, जो कि प्लाज्मा के लिए एक अलग से अनुसंधान इनका जो ओपनिंग हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। तो यहीं से परमानेंट सरकारी नौकरी की वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करेंगे कि कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन सी पोस्ट वाइज वैकेंसीज है, eligibility condition, selection process, application process क्या होगा और कौन कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए डिटेल में बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी जितने भी आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियोस को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लें। टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लें गाइस, वहाँ पे कई सारी जॉब्स अपडेट लगातार मिलती रहती है, जो कि यूट्यूब पर आपको बराबर नहीं मिल पाती है, क्योंकि छोटी छोटी जॉब होती है, प्राइवेट जॉब होती है, वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है। तो चैनल को टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सो गाइज ये है Official Notification द प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ प्लाज्मा रिसर्च। इसका हेडक्वार्टर गांधीनगर, जो कि गुजरात में पड़ता है, यहीं से वैकेंसी, इसका हेडक्वार्टर यहीं पड़ता है, तो पोस्टिंग आपकी होगी यहीं पर होने वाली है। इसका हेडक्वार्टर because यहीं है गुजरात में। चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। ये आपका साइंटिस्ट बी जो पोस्ट निकाली गई है, साइंटिफिक असिस्टेंट ग्रुप बी की पोस्ट है। लेवल सिक्स की पे मैट्रिक्स आपको देती है, लेवल सिक्स की जॉब होती है, पे मैट्रिक्स आपका चलता है सेवेंथ पे कमीशन, बट आपका जो पे लेवल है वो आपका लेवल सिक्स के अनुसार यहाँ पर होगा। चलिए वैकेंसीज देखो, अलग अलग ब्रांच के लिए वैकेंसी है। सबसे पहले निकल के आती है सिविल। सिविल में हालांकि कुछ ज़्यादा करके वैकेंसीज नहीं है यार, बट ध्यान रहे कि वैकेंसी परमानेंट है तो बताना फर्ज है। सिविल की वैकेंसीज है जहां पर डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स। एक बात यहां पहले मैं कवर कर दूं, जितने भी आईटीआई स्टूडेंट जो लेटरल एंट्री से डिप्लोमा कर रखी हो, सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान दें क्योंकि ये ऑलमोस्ट डिप्लोमा के लिए वैकेंसीज है, तो यहाँ पर आईटीआई प्लस लेटरल एंट्री, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं आजकल आईटीआई करने के बाद लेटरल एंट्री दो साल का डिप्लोमा कर देते हैं, तो पूछते हैं सर लेटरल एंट्री कहाँ अप्लाई करें, तो गाइस आप सभी आईटीआई और लेटरल एंट्री की कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर आईटीआई नहीं एलिजिबल है, ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट वैकेंसी है इलेक्ट्रॉनिक्स की पाँच पोस्ट पर। इलेक्ट्रॉनिक्स की वैकेंसी अच्छी है तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं और आपका एसएससी के बाद थ्री ईयर दिया गया है, बट आराम से जितने भी कैंडिडेट लेटरल एंट्री से अगर आपने डिप्लोमा की हो आप बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स ज़रूरी है, केवल इसका ध्यान रहे। मैकेनिकल की वैकेंसी तीन है, उसके बाद इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज यहाँ पर एक है। कंप्यूटर साइंस की भी रिक्रूटमेंट निकाली गई है दो वैकेंसीज, एक आपका C double P I P R में है और IPR में, यानी कि दोनों हेडक्वार्टर में दो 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 वैकेंसीज है एक एक करके। इंस्ट्रूमेंटेशन में रिक्रूटमेंट है यहाँ पर टोटल तीन पोस्ट पर, तो डिप्लोमा इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग और कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज कोई सारी कैंडिडेट जो बीएससी कंप्यूटर साइंस कर रखी है तो भी आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। ओके, फॉर्म की मैं बात करूं तो इसकी जो ऑनलाइन फॉर्म है गाइस आपकी स्टार्ट होगी तेरह सितंबर 2023, यानी कि I mean start हो चुकी है। और अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो आपको बता रहा हूँ, पहले स्टार्टिंग देखते हैं। एज की मैं बात करूं 18 साल से लेकर 30 साल के युवा अप्लाई कर सकते हैं, तो एज काफ़ी अच्छा मिलती है एंड एज रिलैक्सेशन भी मिलेगी एस टी एस सी वालों को फाइव पॉइंट सी वालों को थ्री ईयर्स का। सैलरी देखो, परमाणु ऊर्जा विभाग में जॉब लग जाए बस, सैलरी की टेंशन मत लो। पे लेवल सिक्स पे मैट्रिक्स पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको मिलेगी as per seven C P C commission के अनुसार। सिलेक्शन प्रोसेसर जितने भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, एडवर्टाइजमेंट जो होगा उसी के बेसिस पे फॉर्म की स्क्रूटनी की जाती है। देन आपको यहाँ पर रिटन टेस्ट आपको और इंटरव्यूज़ के माध्यम से शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा, यानी आपका स्क्रीनिंग होगा, टेस्ट इंटरव्यूज़, उसके बाद आपकी एग्जामिनेशन यहाँ पर लिखिए सीबीटी के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन सीबीटी होगा। सबसे पहले देख लो एप्लीकेशन चार्ज दो सौ रुपये लगेगा, बट जितने भी S T S C female P W P W D E W S वालों के लिए भी चार्ज नहीं है यार, बट जनरल ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर चार्ज लगेगा, जो कि दो सौ रुपये एप्लीकेशन चार्ज यहाँ पर लगने वाला है। जनरल इन्फॉर्मेशन ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। और इसकी प्रोसेसर प्रोसेसर की मैं बात करूँ कि किस प्रकार से सिलेक्शन होता है, सबसे पहले तेरह सितंबर से स्टार्ट थी और तेरह अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। उसके बाद क्या करनी है, जितने भी कैंडिडेट हैं फॉर्म फिल करने के बाद आपको कोई भी फॉर्म इसमें सेंड करने नहीं होगी। आईपीआर में पहले होता था बट इस बार नहीं है। और कुछ भी डाउट हो रहा है तो आप यहाँ से कमेंट कर सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन के रिगार्डिंग। ओके, और एग्ज़ाम बेसिस पे क्या जानकारी होगी ये आपको टाइम पे मिल जाएगी कि किस हिसाब से आपका सिलेबस इसका होता है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट कर दी जाएगी। जितने भी कैंडिडेट हैं जैसे कि हायर क्वालिफिकेशन है एमएससी, बी बीटेक, ये सारे कैंडिडेट जो हैं इस फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर ओनली डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज है। तो आपने ट्वेल्थ पास करके डिप्लोमा किया हो, टेंथ पास करके डिप्लोमा किया हो या फिर लेटरल एंट्री से डिप्लोमा किया हो, आप सारे कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्रेशर। ओके, तो ये ज़बरदस्त वैकेंसीज है, परमानेंट रिक्रूटमेंट है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जरूर अप्लाई करें। सारी डिटेल आपको नोटिफिकेशंस की, Apply online की लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। कुछ डाउट होता है तो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं गाइस। तो होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।